North, South, East, West दोस्तों मैं डॉक्टर पुनीच चावला हमेशा की तरह लाइव वास्तू में आपको वेलकम करता हूँ मैं आपको छोटी छोटी प्राबलम से छुटकारा दिलाने की कोशिश करता हूँ ताकि बड़ी प्राबलम आपकी लाइफ में ना सके क्योंकि हमारे हाथ में दोस्तों कुछ नहीं है जो लिखा है उपर वाले ने वही आपकी जिन्दगी में मिलेगा लेकिन अगर आपका रस्ता क्लियर हो तो समझ लीजिए कि आपकी लाइफ अच्छी हो गई एक छोटा से एक्जैम्पल देता हूँ दोस्तों कि आप बहुत सारे पत्थर सडक पर बिछा दीजिए और एक छोटा सा पत्थर अपने शू में डाल दीजिए तो वह छोटा सा पत्थर आपको चाहे प्लेन सडक हो चाहे पत्थरीली सडक हो आपको चलने नहीं देगा क्योंकि वह छोटा पत्थर आपके पैर में बहुत चुबेगा जो शू आपने डाला होगा उसके साथ मिल करके वह पत्थर आपका जीना मुश्किल कर देगा और अगर वह पत्थर आपके पैर में नहीं है और एक स्ट्रॉंग शू आपके पास है तो पत्रीली सड़क पर भी आप चल सकते हैं तो समझ लीजे कि live वास्टू एक सपोर्ट है एक शू की तरह जो आपको सपोर्ट देती है और आपके रास्ते जैसे भी हो पत्रीले हो साफ सुत्रे हों अगर साफ सुत्रे हैं तो वह शू आपको फटा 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 आपके मन्जिल तक ले जाएगा और अगर सड़क पत्रीली है तो समझ लीजिए कि थोड़ा स्लो चलेंगे लेकिन पहुचेंगे जरूर तो लडाई जगडा उनमें से एक ऐसा चोटा पत्थर है जो आपके शू में घुश जाए तो समझ लीजिए कि खत्म जिन्दगी आपके घर से लडाई हुई आपकी वाइफ से आपकी नोग जोग हुई और आप आफिस में जरूरी प्रोजेक्ट, जरूरी मीटिंग, जरूरी बिजनस डीर और आपका दिमाग एक दम डम क्योंकि जगडा हुआ हुआ है भई, कैसे आपका दिमाग चलेगा, नाश्ता नहीं मिला, सुबह की चाय नहीं मिली, आपका दिमाग कैसे चलेगा अपने काम में, बिलकुल भी नहीं चलेगा दोस्तों, तो यहीं पर मैं मार करना चाहता हूँ मेरे बस बहुत कॉर्पोरेट्स आते हैं, कहते हैं कि हमारे यहां पर टर्नोवर नहीं निकल पाती, सर इस टर्नोवर का कुछ कीजी, एक राउन तुम्हें पूरी फैक्टरी का लेता हूँ फिर उसके बाद कहता हूँ कि आपके जितने मैनेजर्स हैं, भाई मेरी मीटिंग एक बर ही जरूर करा दो, तो उनके फेस को पढ़के, उनकी बॉडी लेंग्विज को पढ़के, मैं कहता हूँ कि देखो इनको घर से भी एक टॉनिक मिलने की जरूरत है, क्योंकि इनकी वा नहीं निकलेगी, तो एनरजी, अच्छी एनरजी, पीसफुल एनरजी होना बहुत ज़्यादा जरूरी है, अब बात आती है कि क्यों होते हैं लडाई जगड़े, लडाई जगड़े होते हैं दक्षिन पूर्व, यानि कि साउथ हीस्ट के वास्तु डिफेक्ट से, कोई भ लीगल प्राबलम आ जाएगी, आपका बेडरूम अगर साउथ हीस्ट में है, तो समझ लीजे कि हर सुबह हर राब आपकी खराब हो गई, कि लडाई जगड़ा होना ही होना, तो पीस्फुल स्ट्रिंग, पीस स्ट्रिंग, रोस क्वार्ड क्रिस्टल से बनी हुई, आपको हेल्क कर सकती है, क्वार्ड क्रिस्टल का ही यह दूसरा फॉर्म है, इसे रोस क्वार्ड क्रिस्टल कहा जाता है दोस्तों, बहुत जाधा डुपली केसी अवेलेबल होती है, कभी-कभी कुछ Healers इसे यूद करते है एनर हों, फ्रूर करने के लिए, लेकिन क्या होता है, कि शीशे को कलर कर दिया जाता है पिंक कलर में और सिंथेटिक डाइस से कलर किया जाता है तो पता ही नहीं लगता कि रोस कोड्स क्रिस्टल है या यह नैचुरल डाइड चीज है शीशा को डाइड किया दिया है तो उससे हमें रिलीफ नहीं मिलता आपके सामने मैं दिखा रहा ह तो समय लीजिए कि आपकी जितनी भी टेंशियन रिलेटेड प्रॉबलम है जगडे रिलेटेड प्रॉबलम है इंबैलेंस है आपके और आपकी वाइफ के बीच में हार्मनी नहीं है तो वह क्लियर हो जाएगा दूर हो जाएगा नौट साम इस्ट विस्ट प्रॉबल